अस्वालेकुम आज हम बात करते हैं कंप्योटर की बूर्ड के बारे में कंप्योटर की बूर्ड क्या है निचे अगर डिफिनिशन देख ले तो लिका है कंप्योटर की बूर्ड is an input device to enter characters and function into computer system by processing buttons or keys तो इसका मतलब है कि कंप्योटर की बूर्ड यह इन्पूट डिवाइस है जिसके तो हम कुछ character function computer को या instruction देते हैं वो computer आगे उसको process करके हमें output देता है तो simple इसका definition यह एक input device है जो इदर highlight होते हैं बटन इसको एक एक discuss करते हैं तो चलो next slide पर चलता है अच्छा यह पर देख लिए इदर लिका हो है कि the keyboard is divided into four main section से तो अगर हम यह पहला देख लिए यार आ अल्फा नुमेरिक कीज टीक है तो दूसरा है control कीज और तीसरा है function कीज और जो ता जो है वो न्मेरिक कीजें सही है चलो यह पर देख लेते है अलफा नुमेरिक कीज दोस और दा कीज देट यू यू यूज टू टू टाइप लेटर नंबर सेंबल ठीक है इसका मतलब है के अलफा नुमेरिक मुच्तमिल होता है लेटर नंबर और सेंबल तो यह जाई कीज बूर्ड में इस पर एबी सीडी लिका हुआ है फिर इसका नंबर भी लिका हुआ है समसिम्बल भी इसमें वज़ोद होता है तो अगी बूर्ड के जो एबी सीडी वाला इसके साथ नंबर भी है जो फंक्शन की के निचे से है और नंबर और सिम्बल भी है तो इसको क्या कहते है इसको अलफा नुमेरिक कीज कहते हैं नेक्स पर चलते हैं कांट्रूल स्कीज जो है यह दोस्कीज आर योज़ टो परफार्म स्पेशल फंक्शन सच इस कॉपी एंड पैस्ट टेक्स से इसका सिंपल मतलब है कि आ वो कीज कांट्रूल स्कीज जो है न वो की है जैसे कि हम इस्तिमाल करते हैं अक्सर टेक्स को कापी करना पेर पेस्ट करना अच्छा इस स्लाइट पर जो है यह पिक्चर बिल्कुल डिस्टाप कंप्यूटर वाला कीबोर्डे से एक एक चीज हाइलाइट भी हुए से यह भी देख लें तोड़ सा आपको फर्क दिखाई देरहागा कि लिप्टाप वाला चल यह देख लें यह पर यह पर ठीक है तोड़ सा चेंजिंग है इसलिए मैंने आपके साथ तीन पिक्चर जो है यह यह शेयर किये से आप यह पर एक एक चीज को देख सकते हैं ठीक है अमिद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लोगिंग साथ शेयर भी कर ले लाइक सुस्क्राइब ना बोले अगर आपको इस तरह वीडियो पसंद हो अचा अगर आप इंफरमेशन कीबूर्ड के बारे मजीद इंफरमेशन चाहते हो तो निच्छी कमेंट में जरू लिगे इंशाल्ला में और वीडियो बनादा हो सही तेंक्यो कर दो